प्रभाकरम का साथ के बहुजन समाट पार्टी के उमेदवार अभिशिक शंबरकर जी भी साथ में हैं कि उनका इस चुनाव को लेकर क्या आजनडा हैं? अभिशित संवर्थे कि आपका इस तुनाव को लेकर क्या आगिन थे हैं? सबसे पहले मैं कांशीराम टीवी के सभी लोगों को मैं जैभीम करता हूँ मेरा आइजेंडा ऐसा है कि मैं पाथ साल से इस प्रभाग का नगर सेवक रह चुका हूँ प्रभाक्रमांग पाच जो है उस प्रभाग का मैं नगर सेवक पाथ साल से रह चुका हूँ यहाँ पर स्लम एरिया काफी है स्लम एरिया है यहाँ पर पानी की समस्या है यहाँ पर गार्डन नहीं बनाये गए थे यहां के करीब दो-तीन ऐसी जगए है, मैदान है, जो अभी तक के NIT में थे, अभी वो कार्पोरेशन में हस्तनतरित हो गए है, तो अभी हमको मौका मिलेंगा कि आने वाले एक साल में हम वहां मैदानों को बगीचो में, स्पोर्ट्स क्लब में उसका विकास कर सके, दूसरी से बड़ी यहां पर समस्या ऐसी है कि यहां पर जो स्लम एरिया है, यहां पट्टे वाटब अभी तक नहीं हुए, तो हमारा पट्टे वाटब जो है, उसके उपर विशेश ध्यान रहेंगा, दूसरा यहां पर मोसली रोड हो चुके है, जो रोड बचे हुए है, वो रोड सतरा के जो कारियकाल में, जो घरकूल की जो नीदी है, वो जादा से यादा हमारे प्रभागों में लगे, ऐसे हमारी प्रैतन रहेंगा, यहां इस प्रभाग में काफी दिगज लोग खड़े हुए है, बीजे पी के, कॉंग्रेस के, ऐसे में बहुजन समाज पार्टी के च रुजच था और पाससाल बाध का आज का जो दुरुच्च है, उसमें का। कुछ परिवर्तन हुआ है जो कि बहुजन समाज पाल्टी एक परिवर्तन वादी विचारधारा की पाल्टी है उसी प्रकार का परिवर्तन विकास कामों का परिवर्तन हमने यहां किया है तो इसी आशा के साथ में हम पूरी तरीके से यहां परिवर्तन लाएंगे और जैसे य मैनी समस्ता वो दावेदार बहुत बड़े है क्योंकि जिसके साथ जनता है जिसके पीछे जनता है उसके पीछे ये कोई दावेदार कोई काम के निये है तो ये थे प्रभाक्रमान का साथ बहुजन समाज पार्टी के उमिद्वार अभिशिक शंबरकर जी यहां प्रभाक साथ में काफी दिगज लोग उमिद्वार हैं मगर इस दिगज उमिद्वार को धोबी प्रचाड देने का काम अभिशिक समबरकर के साथ में चारों उमिद् पार्टी के मैं भीम्राव लोनारे